Hello friends, welcome again in our channel Veenu Diaries. हर माता पिता का एक सपना होता है, चाहे उनका बेटा होता है चाहे बेटी होती है, लेकिन वो अपने बच्चे के लिए एक सपना तो ज़रूर रखते हैं कि जब मेरे बच्चे बड़े होंगे, चाहे वो बेटा है चाहे वो बेटी, और जब इनकी शादी हो जाएगी तो ये खुशी से रहे, सुख से रहे, आनंद से रहे, इनका जो वैवाहिक जीवन है वो बहुत अच्छे से रहे। और एक बेटी के माता पिता तो ये कुछ ज़्यादा ही उम्मीद रखते हैं, क्योंकि वो अपनी बेटी को पालते हैं, पोसते हैं, बड़ा करते हैं, पढ़ाते लिखाते हैं और फिर उनको विदा कर देते हैं। और अपनी उस बेटी को जिन्होंने उनको बहुत ही लाड़ प्यार से पाला है दूसरे के घर भेज देते हैं। लेकिन वहीं पर दूसरे घर में जाने के बाद ज़रूरी नहीं है कि उनकी बेटी खुशी से रहे, उनकी बेटी को वो सारी सुख सुविधाएं मिले जो वो चाहते हैं। कितनी बार क्या होता है कि बेटी बहुत परेशान रहती है, आपस में लड़ाई झगड़े रहते हैं, उनकी मैरिज लाइफ ख़राब हो जाती है। आज हम वही वजह जानेंगे किस वजह से वैवाहिक जीवन खराब होता है, एक पति पत्नी के जीवन में किस वजह से दरारें आती हैं, किस वजह से उन दोनों के बीच तनाव बढ़ जाता है। आज हम वो वजह ही जानेंगे। अब जानते हैं पहली वजह जिस वजह से खराब होता है पति पत्नी का रिश्ता, वो होता है इग्नोर करना। चाहे वो पति पत्नी को करता है या पत्नी पति को करता है, लेकिन इग्नोर करते हैं एक दूसरे को। और वजह कोई भी होती है, चाहे वो दहेज को लेकर होती है, चाहे वो सुंदरता को लेकर होती है, चाहे वो जॉब को लेकर होती है या फिर पढ़ाई को लेकर होती है, कोई भी वजह होती है। लेकिन अगर एक दूसरे को इग्नोर किया जाता है तो वहाँ पर रिश्ता बेकार हो जाता है, ख़राब हो जाता है। देखिए, आपको ये सोचना चाहिए कि अब आपकी शादी हो गई है और जिनके साथ में आपकी शादी हुई है उन्हीं के साथ आपको रहना है। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ अपने मन के मुताबिक मिले, कि जो हमें पसंद है वही हमें मिले, हम ऐसे पार्टनर को चाहते थे तो हमें वही मिले, ऐसा तो कोई ज़रूरी नहीं है। और यहाँ पर ऐसा भी नहीं है कि हर कोई सर्वगुण संपन्न हो। श्री रामचंद्र जी थे, सर्वगुण संपन्न तो वे भी नहीं थे। देखिए, हम तो सब मानव ही हैं और भगवान ही हमें बनाता है, ऐसा नहीं है कि हम खुद से अपनी रचना करते हैं कि हम ऐसा बने। और बहुत सी बार ये भी सुनने में आता है कि जॉब को लेकर या रंग रूप को लेकर लड़कियों को परेशान किया जाता है कि तुम सुंदर नहीं हो, मैं तुम्हें इसीलिए पसंद नहीं करता। ऐसा तो बिल्कुल भी होना नहीं चाहिए। देखिए, रंग रूप तो अपने बस में है ही नहीं, भगवान ने हमें जैसा बनाया है हमें वैसा ही रहना पड़ेगा। और रंग रूप कुछ होता भी नहीं है, जो भी होता है वो अंदर की सुंदरता होती है, बाहरी सुंदरता तो कोई भी वैल्यू नहीं रखती है। तो आप इस बात को समझिए और अपने पार्टनर को इग्नोर करना बंद करिए। और अब जानते हैं दूसरी वजह जिस वजह से खराब होता है पति पत्नी का रिश्ता, और वो होती है धोखा देना।
चाहे वो पति पत्नी को देता है या फिर पत्नी पति को देती है, लेकिन जहाँ पर धोखा मिलता है ना, उनका रिश्ता तो खराब ही नहीं बल्कि टूट ही जाता है। और अगर आपने उसको बचा कर भी रखा तो लेकिन जैसे एक माला होती है, वो टूटने के बाद उसमें गांठें पड़ जाती हैं। आप भले ही उसको कितना भी गांठें पड़ पड़ के आप उसको कितना भी पहने, लेकिन उसकी मजबूती वो नहीं रहती जो वो पहले थी, क्योंकि उसमें गांठें पड़ गई हैं। वैसे ही ये आपके रिश्ते में भी होता है। आप चाहे इसको बाद में पछताकर कितना भी अच्छा बनाने की कोशिश करें, लेकिन इसमें गांठें पड़ गई हैं, इसमें पूरे जन्मों के लिए गांठें पड़ गई हैं, इसी वजह से कि आपने उनको धोखा दिया है। देखिए, पहले आपकी लाइफ क्या थी, पहले आप कैसे रहते थे, किसके साथ रहते थे, ये कोई मैटर नहीं है, लेकिन बाद में अब आपकी शादी हो गई है, अब आप कैसे रहते हैं ये बहुत मैटर करता है, ये बहुत वैल्यू रखता है। तो आप समझिए, अपने पार्टनर के साथ धोखा मत करिए। और इस पे तो इतने सारे कमेंट्स आते हैं, लेडीज़ के भी आते हैं और जेंट्स के भी आते हैं, जहाँ पर ये बताती हैं, लेडीज़ भी बताती हैं कि मेरे पति बात करते रहते हैं, किसी के साथ चैटिंग करते रहते हैं, किसी के साथ उनका अफेयर रहता है, कहीं चले जाते हैं, कुछ करते हैं, कुछ करते हैं, मतलब ना जाने कितनी बातें बताती हैं बेचारी परेशान होकर। तो ये बताइए, ये क्या सही है? और आप ये समझिए कि अब आपकी शादी हो गई है, आपके बच्चे भी हैं और बच्चे भी आज आपको देख रहे हैं, क्या वो बड़े होकर आपको वो मान सम्मान दे पाएंगे जो एक पिता का होता है या एक माता का होता है? एक माँ को वो आपको उस दृष्टि से देख पाएंगे जो एक माँ को देखा जाता है? वो हमेशा यही देखेंगे ना कि आप तो गलत थी। जब भी अपने बच्चों को समझाएंगे, क्योंकि माता पिता खुद तो गलती करते हैं अपने बच्चों को, लेकिन वो नहीं करने देते, उनको सही राह पे ले जाना चाहते हैं। जब आप अपने बच्चे को सही राह पर ले जाने के लिए उनको उपदेश देंगे, क्या वो मानेंगे? नहीं मानेंगे ना। वो वही बोलेंगे कि अपनी बातें अपने पास ही रखो, तुमने क्या किया है, तुम्हारे पास्ट कैसा था, हम सब जानते हैं। तब आप क्या करेंगे, तब आप क्या करेंगे ये समझिए। और अपना जो आप प्रेजेंट जी रहे हैं, लेकिन आप थोड़ी सी नज़र अपने फ्यूचर पे भी डालिए कि इस बात से आपका फ्यूचर क्या है, क्या भविष्य है इसका, एक बार नज़र आप अपने उस पे भी डालिए। तो प्लीज़ किसी के साथ भी धोखा करना बंद कर दीजिए, कोई भी एक दूसरे को धोखा तो बिल्कुल भी ना दे। अब जानते हैं तीसरी वजह जिस वजह से खराब होता है पति पत्नी का रिश्ता, और वो होती है माता पिता को बीच में लेना। कितनी बार क्या होता है, जब पति पत्नी आपस में झगड़ते हैं तो वह एक दूसरे को तो बोलते ही हैं, एक दूसरे को तो गलत गलत बातें बोलते ही हैं, लेकिन वो साथ में एक दूसरे के जो पेरेंट्स हैं ना, उनको भी बहुत कुछ बोल जाते हैं, उनको भी बहुत अपशब्द बोलते हैं। पुरुष जो होते हैं वो अपनी पत्नी को ये बोलते रहते हैं, अरे तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें सिखाया ही क्या है, तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें कुछ बताया ही नहीं है। खाने में नमक तेज हो जाए तो जेंट्स यही बोल रहे हैं, तुम्हारे मम्मी ने तुम्हें बताया ही नहीं है कैसे नमक डालते हैं, इसके तो मम्मी पापा ने इसको कुछ सिखाया ही नहीं है।
देखिए, आप ऐसा बोलकर कुछ ज़्यादा बड़े तो नहीं हो जाते इस तरह से गलत बोलकर। और जिनके बारे में आप बोल रहे हैं वो आपसे तो बड़े हैं, उन्होंने अपनी बेटी पाल पोस कर बड़ी करके आपके घर भेज दी है और आप उन्हीं को ही गलत बातें बोलते हैं। मैं यहाँ पर पत्नियों को भी बोलना चाहती हूँ कि अब आपकी शादी होकर आप इस घर में आ गई हैं और यहीं पर आपके जो सास ससुर हैं आप उनको पसंद नहीं करती, जैसे तैसे करके आप पति को ताने ही मारती रहती हैं उनको लेकर, ये भी गलत है। तो एक दूसरे को तो आप बोलते ही हैं, लेकिन एक दूसरे की जो फैमिली होते हैं, पेरेंट्स होते हैं स्पेशली, उनके बारे में भी न जाने क्या क्या बोलते रहते हैं। तो आप ऐसा मत करिए। मैं सभी से बोलती हूँ, ये रिश्ते को ख़राब ही नहीं बल्कि और ज़्यादा बेकार कर देता है, क्योंकि हर कोई अपने माता पिता की रेस्पेक्ट चाहता है। अब जानते हैं चौथी वजह को, जिस वजह से खराब होता है पति पत्नी का रिश्ता, और वो होता है एक दूसरे को ताना मारना और ताने मारकर नीचा दिखाना। देखिए, आप किसी को ताना मारकर, कुछ भी ऐसा कमेंट करके, टोंट करके, किसी को नीचा दिखाकर अगर आप ऊंचे बन जाते हैं तो कोई बात नहीं, आप ऊंचे बन जाइए। अगर आप ऐसा लगता है कि आप ऊंचे बन गए तो कोई नहीं, आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ऊंचे बनते ही नहीं हैं, आप में कोई क्वालिटी इम्प्रूव ही नहीं होती है, तो फिर आप नीचा क्यों दिखाते हैं, क्यों किसी को बात बात पर ताना मारते हैं? जैसे जैसे कितनी बार क्या होता है, जेंट्स अपनी वाइफ को, जो हाउस वाइफ होती है, उनको ये बोल देते हैं तुम्हें घर में काम ही क्या है, तुम करती ही क्या हो, खाली तो रहती हो, ये कर देना, तुम ये कर लेना, तुम वहाँ चली जाना, ये कर लेना, तुम खाली तो रहते, तुम्हारा टाइम पास हो जाएगा। जो वो ये बोलते हैं बहुत गलत होता है। देखिए, घर पर बहुत काम होते हैं, बहुत जिम्मेदारी होती है और पूरा दिन सुबह से शाम तक उनका कैसे निकल जाता है आप समझ नहीं सकते। आप जब घर पे रहते हैं आपने देखा होगा वो कितना बिजी रहते हैं। जब भी कोई खाने की फरमाइश करता है, कोई किसी सामान की करता है, वो वहाँ पर वो पूरा करती हैं, उनके पास अपने लिए टाइम ही नहीं होता। तो आप ये समझिए कि घर पे लेडीज़ खाली नहीं रहती, उन्हें घर पर बहुत काम होते हैं। देखिए, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप ऑफिस में जाते हैं आपको काम नहीं होते, आपको भी बहुत काम होते हैं, लेकिन आप सामने वाले का भी काम समझिए, आप उनको भी वैल्यू दीजिए जिसको आप ये बोल देते हैं कि तुम करती ही क्या हो। नेक्स्ट पॉइंट है जिस वजह से खराब होता है पति पत्नी का रिश्ता, वो ये होता है कि आप शादी से पहले जैसे रहते थे, शादी के बाद भी आप वैसे के वैसे ही बने रहते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं कि शादी से पहले वो घूमने चले जाते थे दस दिन पंद्रह दिन अपने दोस्तों के साथ, और वो शादी अब उनकी हो गई है लेकिन वो अभी भी वैसे ही जाते हैं। उनकी शादी हो गई है, उनका पार्टनर घर पे है, उन्हें कुछ लेना देना नहीं, वो जैसे थे वैसे के वैसे ही बने हुए हैं। और लेडीज़ भी जैसे वो शादी से पहले थी, जैसे वो रहती थी कि अपना कुछ भी डाला निकल लिए, कुछ भी पहना, कहीं भी जाना है, फ्रेंड्स के साथ में गप्पे लड़ाना है, काम वाम कोई ज़्यादा वैल्यू नहीं देना है कोई, तो अभी भी वो ऐसे ही रहती हैं, जबकि गलत है। अब आपकी शादी हो गई है, आप दोनों की जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं और आप अपनी दोनों की जिम्मेदारियां बढ़ने के बजाय आप उनको कम कर रहे हैं। आप जैसे थे वैसे जिम्मेदारियां नहीं उठा रहे हैं।
देखिए, शादी की जो एज रखी जाती है ना, वो इसी वजह से रखी गई है कि अब दोनों में समझ आ गई है, समझदारी है रिश्ते को निभाने की, तभी उनकी शादी की जाती है। और आप अभी भी बच्चे ही बने हुए हैं, अभी भी दोनों ऐसे ही रहते हैं जैसे आप शादी से पहले रहते थे। इस वजह से भी कितनी बार मनमुटाव होता है, लड़ाई झगड़े होते हैं। देखिए, आप बैचलर लाइफ को जीना चाहते हैं, उसको भी पसंद करिए, कोई बात नहीं। आपको घूमना पसंद है, आपको कहीं जाना पसंद है, पहनना पसंद है, पहनिए, जो खाना पसंद है वो खाइए, लेकिन अपनी जो आपकी जो मैरिड लाइफ है उसको ध्यान में रखकर वो भी आपको नहीं भूलिए। अब आपके लिए बैचलर लाइफ से ज़्यादा आपकी मैरिड लाइफ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको जीना, आपने कैसे जिया, ये बहुत मैटर करता है। तो आप अपनी मैरिड लाइफ के अकॉर्डिंग अपने आप को ढालिए, जैसे आप पहले रहते थे अब थोड़ा सा इधर को झुक जाइए, क्योंकि अब ये लाइफ आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। I hope दोस्तों मैं जो कहना चाह रही हूँ आप वो समझ गए होंगे। और अगर आपको मेरी ऐसी ही वीडियो अच्छी लगती है, पसंद आती है, तो प्लीज़ इनको लाइक शेयर ज़रूर करिए, और नए हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।